Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. BSSC Bihar staff selection commission की तरफ से 10+2 second inter level recruitment notification release हुआ है। ट्वेल्थ पास कैंडिडेट के लिए ये भर्तियां और भर्तियां काफ़ी अच्छी है, पोस्ट काफ़ी ज़्यादा आई हुई है, 11,000 प्लस टोटल वैकेंसीज है। बिहार के साथ ही अदर स्टेट के कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं जनरल कैटेगरी में। ओके, तो इस पर मैंने अपने first channel government job genuine notification channel पर वीडियो अपलोड कर दिया है। नोटिफिकेशन से रिलेटेड सारी जो भी बेसिक सी रिक्वायरमेंट रखी गई है, एलिजिबिलिटी कंडीशंस, सारा एप्लीकेशन फीस, जो भी पॉइंट्स हैं मैंने आपके क्लियर किए हैं। तो अगर आपने विजिट नहीं किया है, फर्स्ट टाइम आप मेरे चैनल पर आए हैं तो आप उस वीडियो को भी देख लीजिएगा, उसमें आपको जो रिक्वायरमेंट है उससे रिलेटेड बताया गया है। एंड इस वीडियो में हम बात करेंगे ये जो भर्ती आई हुई है इसमें जो फुल syllabus है, यानी इसमें जो पोस्ट आई ट्वेल्थ लेवल की है and typing and non typing work रहेगा, दो तरह की पोस्ट हैं। तो इनके लिए आपका syllabus क्या रहेगा वो मैं आज आ, इस video में मैं आपको क्लियर करूंगी। सारा syllabus आपको हिंदी में अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी, जिससे आपको सारा सब कुछ क्लियर होगा और आप अच्छे से तैयारी कर सकेंगे। सो अगर आप भी अप्लाई कर रहे हैं इन वैकेंसीज के लिए तो वीडियो को एंड तक देखिए, पसंद आए लाइक एंड शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप अगर अप्लाई कर रहे हैं तो इसमें आपका जो सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा, इसमें आपका प्री, अगर जैसे कि इन्होंने बताया हुआ है एक जो नियमावली थी 2010 2010 के हिसाब से यहाँ पर अगर 40,000 से अधिक आवेदन आते हैं तो यहाँ पर आपका पहले प्री एग्जाम लिया जाएगा, उसके बाद मेंस एग्जाम होगा। एंड 40,000 से अगर कम होते हैं तो सिंगल एग्जाम रहेगा। तो ऑब्वियसली यहाँ पर 11,000 वैकेंसीज आई हुई हैं एंड जो अदर कैंडिडेट हैं यानी अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो एप्लीकेशंस यहाँ पर बड़ी संख्या में आएंगे क्योंकि जो भर्ती है वो सिंपल ट्वेल्थ बेस पर भी है एंड ट्वेल्थ के साथ अगर आपको टाइपिंग आती है उनके लिए भी है, दोनों के लिए वैकेंसीज हैं। तो यहाँ पर ज़्यादा ही आएंगे। तो इन्होंने यहाँ पर प्री एग्जामिनेशन का पैटर्न बता दिया है। मेंस एग्जाम का आपको बाद में इन्फॉर्म किया जाएगा, अपडेट रहिएगा अगर आप अप्लाई करते हैं। सो यहाँ इन्होंने जो बताया हुआ है कि ये जो आपका प्री एग्जामिनेशन होगा एमसीक्यूज टाइप रहेगा, एक क्वेश्चन के फोर ऑप्शन दिए जाएंगे, जो आंसर सही होगा वो आपको टिक करना होगा। एंड इसका अगर हम देखें तो पांच गुना कैंडिडेट बुलाए जाएंगे मुख्य परीक्षा के लिए। जितना प्री एग्जामिनेशन में तो सभी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे तो वो एग्जाम देने ही है, उसके बाद फाइव टाइम्स यानी पांच गुना कैंडिडेट, जितनी वैकेंसीज हैं ग्यारह हजार वैकेंसीज हैं तो उसका पांच गुना जो कैंडिडेट है वो मेंस एग्जाम के लिए बुलाए जाएंगे।
ओके, अब इसमें आपका जो प्री एग्जामिनेशन होगा, प्री एग्जामिनेशन में एक पत्र सामान्य ज्ञान का होगा, सामान्य ज्ञान का होगा, जिसमें सब्जेक्ट अगर हम देखें तो इसमें सामान्य अध्ययन, सामान्य विज्ञान एवं गणित और मानसिक क्षमता जो रीजनिंग रहती है, मेंटल एबिलिटी, इनसे रिलेटेड आपके ये क्वेश्चंस रहेंगे। एमसीक्यूज टाइप्स रहेंगे, बहुविकल्पीय, जैसा कि मैंने बताया एक क्वेश्चन के फोर ऑप्शंस रहेंगे। टोटल 150 क्वेश्चन, 150 टोटल प्रश्न रहेंगे। हर एक प्रश्न का आपको चार अंक दिया जाएगा और रॉन्ग आंसर होने पर अगर आप गलत आंसर करते हैं तो वन मार्क यहाँ पर माइनस कर लिया जाएगा। टाइमिंग आपको दो घंटे पंद्रह मिनट की दी जाएगी। टोटल मार्क अगर हम बात करें तो यहाँ पर 600 मार्क का रहेगा आपका पेपर, ठीक है। एंड आप ये अंग्रेजी और हिंदी यानी इंग्लिश और हिंदी दोनों में से जो भी आपका मीडियम है उसमें आप ये एग्जाम दे सकते हैं, लेकिन इंग्लिश का जो होगा पार्ट उसको आपको इंग्लिश में देना है, तो इसमें ऐसा इंग्लिश का कुछ नहीं दिया हुआ है। अब हम syllabus देखेंगे तो यहाँ पर आपका सबसे पहले तो सामान्य अध्ययन है। इसमें प्रश्नों का उद्देश्य अभ्यर्थी के आसपास के वातावरण की सामान्य जानकारी, समाज के उनके अनुप्रयोग से संबंधित योग्यता की जांच की जाती है। सामान्य अध्ययन में कि आपको आपके आसपास के एरिया या हमारे देश में अभी रिसेंटली क्या प्रोग्राम्स या क्या इवेंट्स चल रहे हैं, क्या घटनाएं घट रही हैं, जो भी इस तरह की जो जानकारी आपको है या नहीं, इस तरह की नॉलेज, इस तरह की जो जांच है वो इस एग्जाम के थ्रू की जाती है। वर्तमान घटनाओं, दिन प्रतिदिन की घटनाओं के सूक्ष्म अवलोकन, इसी तरह से, ओके। जैसे कि और जो नेबर कंट्रीज हैं उन्हीं उनके बारे में भी आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए। इसमें आप आ, बिहार, भारत और इनके पड़ोसी देशों के संबंध, क्योंकि बिहार स्टेट से vacancy है तो बिहार की जो भी अभी हाल ही में जो इवेंट्स हुए हैं या जो भी घटनाएं या राजनीतिक कार्यक्रम, सारे आपको अच्छे से याद कर लेना होगा। बिहार स्टेट से पूछा जाएगा, भारत और उनके पड़ोसी देशों के संबंध में भी आपसे क्वेश्चन किए जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट है समसामयिक विषय, जैसे कि वैज्ञानिक प्रगति, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, ये तो सभी जो भी एग्जाम्स होते हैं सभी में एक ना एक क्वेश्चन इस टाइप से किए जाते हैं। भारतीय भाषाओं से रिलेटेड, बुक से यानी पुस्तक से, लिपि, राजधानी, मुद्रा, खेल, खिलाड़ी, ये महत्वपूर्ण घटनाएं, ठीक है। इसके बाद भारत और उसके पड़ोसी देश, तो भारत का इतिहास, पड़ोसी देशों का इतिहास, संस्कृति, भूगोल, आर्थिक परिदृश्य, स्वतंत्रता आंदोलन, भारतीय कृषि, प्राकृतिक संसाधनों की प्रमुख विशेषताएं, भारत का संविधान, राज्य व्यवस्था, देश की राजनीतिक प्रणाली, पंचायती राज, राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार का योगदान, पंचवर्षीय योजना, इनसे क्वेश्चन किए जाएंगे। सेकंड आपका आएगा यहाँ पर सामान्य विज्ञान और गणित, तो इसमें आपका टेंथ लेवल का रहेगा, मैट्रिक लेवल का आपका ये क्वेश्चन आएगा।
इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, सामान्य विज्ञान और मैथ से, ठीक है। जिसमें सामान्य विज्ञान में आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी जो रहेगा और भूगोल, इनसे क्वेश्चन किए जाएंगे और ये टेंथ लेवल का रहेगा। इसके बाद मैथ देखेंगे तो मैथ में भी आपका टेंथ लेवल का ही रहेगा, जिसमें आपका नंबर सिस्टम रहेंगे एंड दशमलव, डेसिमल, फ्रैक्शन यानी भिन्न संख्याओं के बीच परस्पर संबंध, रिलेशनशिप बिटवीन नंबर्स, एंड इसमें मूलभूत अंकगणितीय संक्रियाएं, percentage, ratio, proportion, average, interest यानी ब्याज, लाभ, हानि, इनसे क्वेश्चन आएंगे, टेंथ लेवल का रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट है मानसिक क्षमता, तो इसमें आपका जो रीजनिंग क्वेश्चंस रहते हैं वो इसमें किए जाएंगे। तो ये आप रीजनिंग आप सभी जानते हैं, रीजनिंग तो हर एग्जाम में पूछा जाता है और ये आपका लेवल ट्वेल्थ लेवल के बेस पर वैकेंसीज हैं और टेंथ लेवल का आपको यहाँ पर तैयारी लेके चलनी होगी आपको, ठीक है। तो यहाँ मानसिक क्षमता रहेगा। अब यहाँ क्वालिफाइंग मार्क की बात करें तो इसमें सामान्य वर्ग से अगर आप बिलोंग करते हैं तो 600 में से 600 का 40% कितना होगा, इतना आपको इसमें क्वालिफाई करना है, 600 में से मार्क लाने हैं। पिछड़ा वर्ग के लिए 36.5%, आ, ये अनुसूचित जाति जनजाति के लिए 32 एंड अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 34, महिला सभी वर्ग जितनी भी किसी भी कैटेगरी की फीमेल हो सभी के लिए 32 एंड पीडब्ल्यूडी के लिए भी 32। ये क्वालिफाइंग मार्क्स हैं जो रिटन एग्जाम होगा उनमें लाना जरूरी है। सो ये आपका है और प्री एग्जामिनेशन होगा। सबसे पहले आपको यही तैयारी करनी है। इसके बाद जब अगर क्लियर कर लेते हैं तो मेंस एग्जाम के लिए आपको बाद में इन्फॉर्म किया जाएगा और आप अगर इसमें अप्लाई कर रहे हैं तो इसकी वेबसाइट पर अपडेट रहेगा। मेंस एग्जाम से रिलेटेड syllabus, एग्जाम पैटर्न सब कुछ आपको प्री एग्जाम जैसे ही होगा क्लियर, उसके बाद में आपको ये अपडेट कर दिया जाएगा। ओके, सो आई होप आपको ये जो syllabus बताया है आप इसको नोटिफिकेशन में भी देख सकते हैं और अच्छे से आप इसको समझ सकते हैं और अपनी तैयारी कर सकते हैं। टेंथ स्टैंडर्ड की आपको अपनी तैयारी करनी होगी। एंड आई होप ये video आपको अच्छा लगा हो। अगर video आपको पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.